Hello everyone and welcome to your own channel Keshav Jha King's LAB. तो आज हम लोग करने वाले हैं हमारे चैप्टर 9 FINANCIAL MANAGEMENT का Part 2। इससे पहले मैंने ऑलरेडी स्टाफिंग, डायरेक्टिंग और कंट्रोलिंग ये पूरी तरीके से मैंने अपलोड किए हुए हैं अपने चैनल पे, तो मैं playlist का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हो। साथ ही अगर हिंदी मीडियम वाले चाहते हैं कि एक प्रॉपर हिंदी में उनको ये वीडियोस मिले, तो उसके लिए भी मैंने ऑलरेडी एक playlist बना रखी है कंप्लीट बिजनेस स्टडी की, जिसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो हिंदी मीडियम वाले चाहते तो प्रॉपर हिंदी में नोट्स के साथ आप उस वीडियो को देख सकते हैं। ठीक है, हम लोगों ने पार्ट 1 जो है FINANCIAL MANAGEMENT का, उसके अंदर स्टेज 1 तक कवर किया था। आज हम लोगों को स्टेज 2 कवर करना है, तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना आज का वीडियो Part 2। तो Part 2 के अंदर जो हम लोग स्टार्टिंग करेंगे वो करेंगे सेकेंड स्टेज से, जो कि है Capital structure। इससे पहले हम लोगों ने फर्स्ट स्टेज जिसके अंदर फाइनेंशियल प्लानिंग था वो ऑलरेडी पढ़ लिया था, उसका तरीका पढ़ लिया था, उसकी इंपॉर्टेंस पढ़ ली थी। सारे के सारे पार्ट 1 में मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखे हैं, आप वहां की वीडियो देख सकते हैं। playlist का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर मैं Capital structure की बात करता हूं तो देखो बेसिकली Capital structure क्या होता है कि एक कंपनी जो होती है वो अपने कैपिटल को बेसिकली दो तरीके से अरेंज करती है। एक होता है उसका Shareholder fund, Shareholder fund, ठीक है, और दूसरा होता है उसका Borrowed Fund, जो वो बाहर से लाती है, Borrowed Fund, ठीक है। आप लोगों ने कंपनी अकाउंटिंग पढ़ी हुई है, अकाउंट्स में कंपनी अकाउंटिंग पढ़ी हुई है, तो आपको बहुत अच्छे से पता होगा कि Shareholder fund जो होता है उसके अंदर आते हैं हम बात करते हैं शेयर्स की, यानी कि Equity की, करेक्ट है। साथ साथ प्रेफरेंस भी होता है, पर मेजरली हम बात करते हैं Equity की। और जो Borrowed Fund होता है उसको हम कहते हैं डेट, ठीक है, डेटर्स जो हम उधार लेते हैं बाहर से। तो ये दो तरीके होते हैं, या तो आप Equity से पैसा अरेंज करो या तो आप डेट से पैसा अरेंज करो। तो आप कितना पैसा Equity से अरेंज करना चाहते हो और कितना पैसा डेट से अरेंज करना चाहते हो, यही आपका Capital structure कहलाता है। ठीक है, जरा इसके बारे में पढ़ लेते हैं। The main source of fund are owners fund, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, Equity या Shareholder's fund। ठीक है, अगर मेरी आवाज थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है तो प्लीज इग्नोर करना, थोड़ा जुकाम वगैरह इस वजह से हो सकता है आवाज में ऐसा हो। तो the main source of funds are owners fund, that is equity यानी कि Shareholder fund, और दूसरा होता है Borrowed Fund जो कि कहलाता है डेट। जो ये जो Borrowed Fund होता है ये रिपे करना पड़ता है। देखो Borrowed Fund का मतलब क्या हुआ, जो आपने बाहर वालों से उधार लिया हुआ है, तो जो आपने बाहर वालों से उधार लिया हुआ है वो तो आपको एक फिक्स टाइम पे रीपे करना ही पड़ेगा। ठीक है, <laughs> इसमें क्या होता है, थोड़ा सा अमाउंट ऑफ फाइनेंशियल रिस्क होता है, इसमें थोड़ा सा अमाउंट ऑफ फाइनेंशियल रिस्क होता है, यानी कि ये होता है risk of default on payment, कि जब आप पेमेंट करोगे तो उस टाइम पे, जब पेमेंट करोगे तो उस टाइम पे गड़बड़ी ना हो, तो रिस्क ऑफ डिफॉल्ट पेमेंट होता है कि आपको करना ही करना है, तो ये रिस्क तो होगा ही होगा कि भाई ये पैसा तो देना ही देना पड़ेगा। ठीक।
is there in debt financing. ठीक है, तो हल्का सा रिस्क होता है। Moreover interest on borrowed fund has to be paid regardless of whether or not a firm has made a profit. देखो जब आप किसी से उधार लेते हो तो उस उधार के बदले आप ब्याज पर वो पैसा लेते हो। मान लो आपने ब्याज पर पैसा लिया, तो ये जो मान लो कि आपने एक लाख रुपए लिए हैं, ठीक है, दो परसेंट के, हालांकि दो परसेंट होते नहीं पर दो परसेंट के हिसाब से लिए, सो दैट मीन्स ये जो दो हजार रुपए है ये, ये at the end of the year, at the end, at the end of the year ये आपको पे करने ही करने, चाहे आपकी कंपनी का फायदा हो चाहे अपनी कंपनी का नुकसान हो। तो यही बोला हुआ है कि borrowed fund has to be paid regardless, interest जो होता है वो पे करना ही पड़ेगा भले कंपनी ने प्रॉफिट किया हो या ना किया हो। ठीक है, जबकि दूसरे हैंड जो होता है शेयर होल्डर जो होता है, जो हमारी Equity होती है, जो शेयर होल्डर के होती है, उसके अंदर ऐसी कोई कमिटमेंट नहीं होती कि भैया आपको रीपेमेंट करना ही पड़ेगा Capital का या आपको प्रॉफिट देना ही पड़ेगा, ऐसी कोई भी इसके अंदर शर्त नहीं होती है। वैसे तो मुझे ज्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत है नहीं क्योंकि आप लोग ऑलरेडी कंपनी अकाउंट में ये सारी चीजें पढ़ चुके हो। A firm mixes both debt and equity to make the financing decision. तो मैंने यही बताया ना आपको कि एक कंपनी कितना Equity रखे और कितना डेप्ट रखे, यही हमारे जो मेन फाइनेंसिंग डिसीजन के अंदर बात होती है। Capital structure इसी को कहते हैं। ठीक है, अब जरा Capital structure को और जरा अच्छे से समझ लेते हैं। क्या बोला हुआ है, Capital structure refers to the optimal mix between the owners fund and borrowed funds. Owners fund, अच्छा Equity यहीं पर लिखा हुआ था, अच्छा चलो, ओनर्स फंड यानी Equity और Borrowed Fund यानी कि डेट, तो उसी का एक ऑप्टिमल मिक्स है। It will be said to be optimal when the proportion of debt and equity in such that it result in an increase in the value of equity share. यानी कि Equity और डेट का मिक्स इस तरीके से होना चाहिए कि भैया जो आपका अर्निंग पर शेयर हो रहा है ना, जो आपकी Equity का प्राइस है, Equity का जो आपका प्राइस है वो मार्केट में बढ़े। इन दोनों को इस तरीके से यूज करो कि आपकी Equity का प्राइस मार्केट में बढ़े, क्योंकि वेल्थ मैक्सिमाइजेशन ही तो होता है ना पहला गोल, फर्स्ट तो यही है ना आपका। The proportion of debt in the debt in the overall capital of a firm is called financial leverage. यानी आप कितने पोर्शन में डेट को रखते हो और कितने पोर्शन में आप क्या कहते हैं Equity को रखते हो, इनके बीच का जो प्रोपोर्शन कहलाता है यानी रेशियो कहलाता है डेप्ट और Equity के बीच का, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, Financial Leverage बोलते हैं। ठीक है, when the proportion of debt in the total capital is high, यानी कि अगर हम देखते हैं कि पूरे Capital में, अगर Capital में ये ऐसे Capital है, इस Capital में अगर डेट का पलड़ा भारी है, है ना, तो वो हाईली Leverage कहलाएगी, और अगर डेप्ट का पर, डेट का पर क्या है, कम है, Equity ज्यादा है डेट कम है, तो वो क्या कहलाएगी, लो Leverage कहलाएगी। ठीक है, क्या बोला हुआ है, when the proportion of debt in the total capital is high, यानी टोटल Capital में डेट ज्यादा है तो वो हाईली Leverage कहलाएगी, और अगर वो कम है तो वो लो Leverage कहलाएगी। ठीक है, आई होप आप लोगों को ये बात क्लियर हो गई होगी, कोई ज्यादा बड़ी बात है नहीं। तो Capital structure क्या है? Basically optimal mix of equity and debt. ठीक है, और डेट और Equity के बीच का जो रेशियो है वो क्या कहलाता है? Financial Leverage. अगर डेट का पार्ट ज्यादा है तो वो हाईली Leverage होगा, अगर डेट का पार्ट कम है तो वो लो Leverage होगा। बस चार ही पॉइंट बताए Capital structure के बारे में। अगर मैं बात करता हूं कि ऐसे कौन-कौन से फैक्टर है जिनका structure पे डिसीजन पे फर्क पड़ता है कि Capital structure कैसा होगा, उसको कौन-कौन से फैक्टर करते हैं, तो ऐसे टोटल टेन फैक्टर्स है। ठीक है, जिनमें से जो पहला फैक्टर है वही थोड़ा सा बड़ा है, बाकी सारे तो छोटे-छोटे, इसको थोड़ा समझना पड़ेगा। दस फैक्टर है, हम दस के दस फैक्टर इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे और बस यही डिस्कस करेंगे हम लोग आज। ठीक है, जरा आप लोग पढ़ते हैं। Trading on Equity, सबसे पहले बात करते हैं कि अगर हम लोग Equity पे Trading कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या है भाई, मतलब क्या है Trading on Equity का? तो इसका मतलब क्या होता है कि it refers to the increase in profit earned by the equity shareholder due to the presence of fixed financial charges like interest. यानी आपकी कंपनी में इंटरेस्ट जो है, आपकी कंपनी को इंटरेस्ट पे करना पड़ रहा है और ये इंटरेस्ट पे करने की वजह से आपकी Equity का प्राइस जो है वो बढ़ रहा है, आपका अर्निंग पर शेयर जो है ईपीएस अर्निंग पर शेयर बढ़ रहा है। तो ये क्या कहलाएगा? Trading on Equity. It refers to the increase in profit earned by the equity shareholders, यानी अर्निंग पर शेयर बढ़ गया due to the presence of fixed financial charges like interest. ठीक है, यानी डेट की वजह से जब Equity का प्राइस बढ़ेगा, सिंपल सी, आप फिक्स्ड चार्ज इंटरेस्ट किसका दोगे, किस पे दोगे इंटरेस्ट का चार्ज? अब डेट पे दोगे, तो डेट के चार्जेस की वजह से, इंटरेस्ट के चार्जेस की वजह से जब आपकी Equity का प्राइस बढ़ जाता है तो ये क्या कहलाता है? Trading on Equity. Trading on Equity happens when the rate of earning of an organization is higher than the cost at which the funds have been borrowed. यानी कि आपकी Equity का प्राइस आपके डेट के प्राइस से ज्यादा है। ठीक है, क्या बोला है? Trading on Equity happens when the rate of earning of an organization is higher than the cost at which the funds have been borrowed. मान लो कि जो आपका कॉस्ट है फंड का वो चार लाख है, ठीक है, और आपकी कंपनी की जो अर्निंग है वो आठ लाख है, तो ऑफ कोर्स ये क्या कहलाएगा हमारा Trading on Equity. And as a result क्या होगा, इक्विटी शेयर होल्डर जो है वो उनको हायर रेट मिलेगा डिविडेंड पर शेयर, उनका डिविडेंड पर शेयर, उनका अर्निंग पर शेयर जो होगा वो बढ़ जाएगा। The use of more debt along with the equity increase EPS, earning per share की बात की थी ना, as the debt carries fixed amount of interest which is tax deductible. ठीक है, तो बेसिकली हमने क्या कहा कि the use of more debt, जैसे जैसे आप डेट का यूज करते जा रहे हो, आप डेट को लगातार बढ़ाते जा रहे हो। अब Borrowed Fund मार्केट में, पहले आपका Borrowed Fund जो था वो दो लाख था, फिर तीन लाख हुआ, फिर चार लाख हुआ, अब ये बढ़ाते जा रहे हो, जिसकी वजह से आपको इंटरेस्ट ज्यादा से ज्यादा पे करना पड़ रहा है। लेकिन इस इंटरेस्ट को पे करने की वजह से आपके Equity का अर्निंग पर शेयर बढ़ता जा रहा है, तो ये क्या कहलाएगा हमारा Trading on Equity. ठीक, अब इसको यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, इसको आराम से समझेंगे यहाँ से।
ठीक है। और ऐसा सवाल आता है, मैंने ये देखा हुआ है आपके एग्जाम में, इस बार भी पूछा गया था, प्री बोर्ड काफी जगह पर पूछा गया, इसलिए बता रहा हूँ। मान लो एक कम, तीन कंपनी है, कंपनी एक्स है, कंपनी वाई है, कंपनी जेड है, ठीक है। और तीनों कंपनी का जो टोटल कैपिटल है वो दस लाख रुपए ही है, तीनों कंपनी का टोटल कैपिटल दस लाख है। लेकिन जो कंपनी एक्स है उसने क्या किया हुआ है, दस लाख के दस लाख इक्विटी शेयर से किए हुए हैं। दस लाख के दस लाख उसने कहाँ से अरेंज किए हुए हैं, इक्विटी शेयर से। जबकि जो कंपनी वाई है उसने क्या कहा कि भैया मेरे को पांच, पांच लाख रुपए तो मैं डेट से अरेंज करूंगी और पांच लाख रुपए मैं इक्विटी शेयर से अरेंज करूंगी, ठीक। और कंपनी जेड ने कहा कि अच्छा ऐसा है तो मैं क्या करूंगी, मैं पांच लाख तो डेट से चाहिए मुझे, और ये जो शेयर के है ना उसमें भी दो लाख सिर्फ इक्विटी से करूंगी, तीन लाख प्रेफरेंस शेयर से करूंगी। तो तीन लाख प्रेफरेंस शेयर से, दो लाख इक्विटी से और पांच लाख डेट से, ठीक है। तो अगर ऐसा होता है और हमने ये मान लिया कि ये एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन है, ठीक है, इसको रियल मत मान लेना, हाइपोथेटिकल सिचुएशन है। तो इस हाइपोथेटिकल सिचुएशन में हमने ये कहा कि इस दस लाख के ऊपर आपकी जो अर्निंग आई है, आपकी जो अर्निंग आई है वो ट्वेंटी फाइव परसेंट है, ठीक है। दस लाख पे आपने अर्निंग निकाली twenty five percent, that is earning before interest and tax, यानी कि ना तो अभी तक हमने इंटरेस्ट पे किया है, ना अभी तक हमने टैक्स पे किया है, ना इंटरेस्ट पे किया है और ना टैक्स। हमने मान लिया कि दस लाख पे हमारा कितना है, पच्चीस परसेंट है। तो पच्चीस परसेंट के अंदर हो जाएगा ढाई लाख रुपए तीनों कंपनी का ईबीआईटी, तीनों कंपनी का earning before income interest and tax कितना हो गया, ढाई लाख रुपए हो गया। इंटरेस्ट एंड टैक्स, तो सबसे पहले आपको क्या पे करना पड़ेगा, इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, ठीक है। क्या टैक्स, क्या पे करना पड़ेगा, इंटरेस्ट। अब इंटरेस्ट की बात करो तो जो पहली कंपनी थी उसने तो डिवेंचर्स दिया नहीं था, उसने तो डेट अरेंज किया नहीं था, डिवेंचर्स लिए नहीं थे, तो उसे कोई भी इंटरेस्ट पे करने की जरूरत नहीं है। पर बाकी जो दोनों कंपनियां हैं दोनों ने पांच पांच रुपए, पांच पांच लाख रुपए जो है वो डेट से अरेंज किए थे। तो इन पांच पांच लाख रुपए पे दस परसेंट का उन्हें क्या देना था, इंटरेस्ट देना था। तो पांच लाख का दस परसेंट हो गया पचास हजार, तो ये इन्होंने यहां पर माइनस कर दिया। जैसे ये पचास हजार माइनस किया तो अब प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो है यानी पीएटी, ठीक है, वो ये बच गया। इंटरेस्ट पे कर देगा, ये आफ्टर नहीं होना चाहिए, पीबीटी होगा, ये बिफोर होगा, सॉरी यहाँ पर मिसप्रिंट है, ये पीबीटी होगा, प्रॉफिट बिफोर टैक्स होगा, क्योंकि अभी तक हमने सिर्फ इंटरेस्ट पे किया है ना, हमने टैक्स तो पे किया ही नहीं है। तो यहाँ पर ढाई लाख रुपए आ गए, यहाँ पर दो लाख रुपए आ गए, यहाँ पर दो लाख रुपए आ गए। अब हमने मान लिया कि मान लो टैक्स ब्रैकेट फोर्टी परसेंट है, टैक्स ब्रैकेट कितने का है, फोर्टी परसेंट, तो सबका फोर्टी परसेंट निकाल दो, ढाई लाख का फोर्टी परसेंट एक लाख हो जाएगा, दो लाख का फोर्टी परसेंट अस्सी हजार हो जाएगा, दो लाख का एट्टी परसेंट अस्सी हजार हो जाएगा। जैसे ही ये चीज आई तो हमारे पास जो प्रॉफिट अवेलेबल हो गया, profit for shares, profit for share जो हो गया जिसके अंदर Equity और प्रेफरेंस दोनों ही है, ठीक है, वो कितना हो गया, डेढ़ लाख, एक लाख बीस हजार और एक लाख बीस हजार। अब क्या है, आपने डिबेंचर्स को तो टेन परसेंट का दे दिया, लेकिन ये जो प्रेफरेंस शेयर थे उनको भी तो बारह परसेंट का इंटरेस्ट आपको पे करना पड़ेगा। बारह परसेंट डिविडेंड आपने बोला हुआ है आप दोगे उनको, तो वो सिर्फ कंपनी सी में थी, हमारे पास कंपनी जेड के पास थी, तो एक लाख बीस हजार में से बारह परसेंट आप क्या करोगे, उनको पे कर दोगे, ठीक है, एक लाख बारह हजार आप उनको पे कर दोगे, दैट इज छत्तीस हजार हो जाएगा आपका, ठीक, क्लियर है ये बात। अब हमारे पास टोटल कितना बच गया, एक लाख पचास हजार, एक लाख बीस हजार और एटी फोर थाउजेंड। क्लियर है, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है। अब जो पहली कंपनी थी उसने दस लाख रुपए अरेंज किए थे दस रुपए के शेयर के हिसाब से, यानी कि वन लाख क्या हो गए उसके पास, Equity हो गई, वन लाख Equity हो गई। दूसरी कंपनी थी उसने पा, पांच लाख रुपए किए थे दस परसेंट के हिसाब से, अगर दस रुपए के हिसाब से करता हूं तो इसके पास कितने शेयर हो गए, पचास हजार शेयर हो गए। और जो तीसरी कंपनी थी उसने सिर्फ दो लाख रुपए लिए थे Equity शेयर दस रुपए के हिसाब से, विच इज बीस हजार। तो हमारे पास नंबर ऑफ शेयर्स कितना आ गया, बीस हजार, पचास हजार, एक लाख। अब हम निकाल देंगे earning per share. Earning per share जो होता है वो होता है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स वगैरह सब कुछ कर लो, और उसके बाद क्या कर दो, नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड कर दो, नंबर ऑफ शेयर्स। तो जो पहली कंपनी थी उसके पास डेढ़ लाख रुपए थे, डेढ़ लाख रुपए को वो एक लाख से डिवाइड करेगी तो कितना आ जाएगा, one point five rupees earning per share. Second वाले वो पचास हजार से डिवाइड करोगे, इन दोनों को डिवाइड करोगे टू पॉइंट फोर जीरो, और तीसरे वाले में एटी फोर थाउजेंड को डिवाइड करोगे तो फोर पॉइंट टू जीरो। तो आपने ये देखा कि कंपनी वाई और जेड दोनों ही एक्स से ज्यादा कमा रही है, जेड तो सबसे ज्यादा ही कमा रही है, पर दोनों ही एक्स से ज्यादा कमा रही है। क्यों? क्योंकि ये किस वजह से हो रहा है, क्योंकि ये दोनों Trading on Equity कर रहे हैं। Thus the EPS company of Y and Z is higher than company S because of the application of trading on equity. ये किस पे ट्रेड कर रहे हैं, Equity पे कर रहे हैं, यानी ये एक फिक्स्ड अमाउंट में क्या पे कर रहे हैं, ये एक फिक्स्ड अमाउंट में आपको इंटरेस्ट पे कर रहे हैं, उस इंटरेस्ट को पे करने की वजह से आपकी अर्निंग पर शेयर बढ़ रही है। ये क्या हो गई आपकी trading on equity. I hope आपको Trading on Equity अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर नहीं आया तो प्लीज मुझे बता देना, मैं एक दूसरा एग्जांपल करके एक अलग सेपरेट वीडियो बना दूंगा, ठीक है। और ये वाली टेबल ना ऐसे ही याद रखना, क्योंकि ये आ सकता है सवाल कि आपको एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन बता दी और आपसे बोला कि आप निकाल करके दिखाओ, तो क्या हो गया, आपके पास टोटल कैपिटल होगा जिसका आपको अलग अलग मिक्स बनाना होगा, अलग अलग मिक्स बनाओगे, mix one, mix two, mix three. Mix one के अंदर सिर्फ Equity शेयर, एक में Equity और प्रेफरेंस दोनों, और एक में Equity प्रेफरेंस और डिविडेंड तीनों। फिर सबसे पहले आप क्या पे करो तो आपका क्या निकल के आएगा, उसके ऊपर आप लोग प्रॉफिट परसेंटेज निकाल दोगे, profit percent which is EBIT. EBIT मान लो पच्चीस परसेंट ले ली, बीस परसेंट ले ली, उसे फिर माइनस करोगे इंटरेस्ट, फिर उस इंटरेस्ट को माइनस करने के बाद जो भी अमाउंट आएगी उसमें से आप माइनस करोगे टैक्स, टैक्स माइनस करने के बाद जो आपका प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड है।
डिविडेंड किसका है? प्रेफरेंस का। प्रेफरेंस का डिविडेंड पे करोगे और जो आएगा उसको फिर नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड कर दोगे, तो आपका क्या निकल के आ जाएगा? अर्निंग पर शेयर। ठीक है, ईबीआईटी है, ईबीआईटी में आपने क्या किया, सबसे पहले इंटरेस्ट पे किया, प्रॉफिट बिफोर टैक्स आ गया, प्रॉफिट बिफोर टैक्स आया उसमें से टैक्स माइनस किया, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आ गया, फिर प्रेफरेंस शेयर का जो आपने किया, प्रेफरेंस शेयर, अच्छा बारह परसेंट वाली मैंने कैलकुलेशन बताई नहीं थी, वैसे बताने की जरूरत है क्या? बारह परसेंट तीन लाख पे छत्तीस हजार ही होगा, बारह तीन छत्तीस हजार, तो वो कंफ्यूज मत होना कि ये छत्तीस हजार कहाँ से आया। ठीक है, तीन लाख का बारह परसेंट है ये, वो निकाल दिया and then so on so forth. ठीक है, अब हम बाकी के आठ नौ रीजनों की बात कर लेते हैं। सिंपल सिंपल तो ये ज्यादा बड़े नहीं है। सबसे पहली बात कैश फ्लो पोजीशन। देखो एक कंपनी का कैश फ्लो पोजीशन जो होता है वो ये बताता है कि भाई ये जो है कितनी जल्दी अपने डेट को पे कर सकता है। ठीक है, तो जिस कंपनी के पास स्ट्रॉन्ग कैश फ्लो होगा वो डेट ज्यादा यूज करेगा। ठीक है, और जिसका कम होगा, जिसका लो कैश फ्लो होगा, वीक कैश फ्लो होगा, वो डेट को ज्यादा यूज नहीं करेगा क्योंकि वो जल्दी पे नहीं कर पाएगा। तो in case of a company has strong cash flow position then it may raise finance from issuing debts as they are to be paid after back after some times and interest has to be paid on debt. तो अगर स्ट्रॉन्ग कैश फ्लो है तो आप डेट यूज करोगे, अगर वीक कैश फ्लो है तो आप Equity यूज करोगे। ठीक, इंटरेस्ट कवरेज रेशियो, देखो क्या होता है कि एक कंपनी की जो टोटल अर्निंग है, earning before interest and tax, आप उससे इंटरेस्ट को डिवाइड कर दो कि आपको टोटल इंटरेस्ट कितना पे करना है। तो इससे आपको ये पता चल जाएगा, जैसे कि मान लो कि एक कंपनी है उसका अर्निंग बिफोर टैक्स जो है वो आया दो लाख मान लिया, और उस कंपनी को हर साल जो है लगभग लगभग बीस हजार रुपए जो है वो क्या पे करने पड़ रहा है, अपना इंटरेस्ट पे करना पड़ रहा है। तो चार जीरो से चार जीरो काटा हमने, दो टेन, यानी इस अर्निंग बिफोर इस ईबीआईटी में earning before interest and tax में हम लोग दस बार इंटरेस्ट पे कर सकते हैं। ठीक, तो यही बताता है हमारा interest coverage ratio. It refers to the number of times earning before interest and taxes of a company covers the interest obligation. तो जितना ज्यादा इंटरेस्ट कवरेज रेशियो होगा, ये जितना ज्यादा होगा हम उतना ज्यादा Borrowed Fund यूज करेंगे। जैसे अगर आपके पास एक है कि भाई एक ही बार आप पे कर सकते हो इंटरेस्ट, तो आप Equity पे फॉलो फोकस करोगे। अगर लगता है कि नहीं यार आप पंद्रह से सोलह बार कर सकते हो, ज्यादा बार कर सकते हो, तो आप डेट पे करोगे। तो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो जितना ज्यादा होगा आप उतना ज्यादा डेट यूज करोगे, और जितना कम होगा उतना कम equity. Cash, strong cash flow debt, weak cash flow equity, high interest rate debt, low interest rate equity. ठीक है, नेक्स्ट आता है रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट आरओआई। ठीक, if the return on investment is higher than the rate of interest on debt then it will be beneficial for the firm to raise finance through the borrowed fund. यानी कि क्या बोला अगेन यहां पर, अगर हायर इंटरेस्ट रेट है, रेट ऑन इन्वेस्टमेंट जो है वो ज्यादा है किससे, इंटरेस्ट ऑन डेट से। क्या बोला मैंने, return on investment interest on debt से ज्यादा है, तो क्या करेंगे हम लोग, डेट का यूज करेंगे। और रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट का जो है वो लो है तो हम लोग क्या करेंगे, Equity यूज करेंगे। यानी कि सिंपल सी भाषा में high rate of interest debt को यूज करेंगे, ठीक है, और लो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट किस पे यूज करेंगे, Equity में यूज करेंगे। डन। नेक्स्ट आता है हमारा फ्लोटेशन कॉस्ट। फ्लोटेशन कॉस्ट क्या होता है? जब आप मार्केट में कोई भी शेयर लॉन्च करते हो, देखो ये कंपनी अकाउंट है, बहुत अच्छे से पढ़ाया होगा आप लोगों के टीचर ने कि जब कोई भी शेयर आप मार्केट में इशू करते हो तो मार्केट में इशू आप डायरेक्ट नहीं कर सकते, एक कंपनी को काफी सारे एक्स्ट्रा चार्जेस पे करने पड़ते हैं। कंपनी को एक प्रोस्पेक्टस निकालना पड़ता है, आपको हर ट्रांजैक्शन पे ब्रोकर को कमीशन पे करनी पड़ेगी, अंडरराइटर की फीस होगी, बहुत सारी चीजें होंगी। ये जो एडिशनल कॉस्ट्स होती है यही फ्लोटेशन कॉस्ट कहलाती है। तो जब भी आप फाइनेंस का सोर्स अरेंज कर रहे हो कि आप Equity से करना चाहते हो या डेट से करना चाहते हो, तो आपको इस पे ध्यान देना चाहिए, और जिसकी फ्लोटेशन कॉस्ट कम होगी आप उस वाले को लोगे, ठीक है। ठीक, तो फ्लोटेशन कॉस्ट क्लियर हो गई यहाँ पे। नेक्स्ट हो गई हमारी कंट्रोल। कंट्रोल की अगर हम बात करते हैं तो सीधी सी बात है, देखो जो Equity, जितनी आपकी कंपनी की Equity मार्केट में इशू है, इसका मतलब उतना ज्यादा आपने कंपनी का डिसीजन मेकिंग पावर जो है, उतने ज्यादा शेयर जो है आपने मार्केट में इशू कर रखे हैं। सीधी सी बात है, उतनी ज्यादा डिसीजन मेकिंग आपने दूसरों के हाथ में दे रखी है। तो अगर जो पुराने जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर है वो इस चीज के लिए रेडी है कि वो डिल्यूट कर देंगे अपना कंट्रोल ओवर द फर्म, यानी वो फर्म के कार्यभार में अपना कोई हाथ, हाथ नहीं लगाएंगे, वो कोई हस्तक्षेप नहीं करेंगे। वो कहेंगे कि नहीं, कंपनी को जैसे काम करना है कंपनी वैसे काम करेगी, भले हम Equity शेयर होल्डर है पर हम इसके कारोबार में कोई भी दखलंदाजी नहीं करेंगे। तो फिर ऐसे में आप नए Equity शेयर जो है वो इश्यू कर सकते हो। बट अगर वो कहते हैं कि नहीं भैया हम तो करेंगे, हमारी कंपनी है, हम तो हस्तक्षेप करेंगे, हम तो देख रेख करेंगे, तो उसमें फिर आप डेट का यूज करोगे। क्लियर हो गई बात? तो अगर वो डिल्यूट कर रहे हैं तो आप नए Equity शेयर को लॉन्च कर सकते हो, अदरवाइज नए Equity शेयर को लॉन्च करना बेनिफिशियल नहीं माना जाता है। ठीक, सेवेंथ हो गया हमारा tax rate. Interest on debt is allowed as a deduction, यानी जो भी हमने डेट के ऊपर इंटरेस्ट पे किया उससे क्या मिलती है हमें, डिडक्शन मिलती है। कहां पे? इनकम टैक्स में। आपने देखा ना कि हमने पहले क्या पे किया, पहले ईबीआईटी में से हमने इंटरेस्ट को पे किया, जब इंटरेस्ट पे हो गया तब जो अमाउंट बच गई उसके ऊपर हमने टैक्स लगाया। तो यानी कि इंटरेस्ट जो होता है वो हमेशा टैक्स से क्या होता है, डिडक्टेबल होता है। Clear? In case of high tax rate debt को प्रेफर किया जाता है, क्योंकि अगर टैक्स रेट हाई है तो उतना पैसा मेरा कट जाएगा, उतना पैसा कट जाएगा तो मेरा फायदा है। तो अगर हाई टैक्स रेट है तो आप क्या करोगे, आप डेट का यूज करोगे, क्योंकि उतना पैसा आपका कट गया ना तो आपको टैक्स कम पे करना पड़ेगा। लेकिन अगर लो टैक्स रेट है तो हम सोचते हैं कि हम प्रेफरेंस जो है वो Equity को देंगे। तो हाई टैक्स रेट, ये याद रखना, आपको इतनी बार यही तो बताया हुआ है कि जब भी चीजें हाई होंगी तो आप डेट का यूज कर रहे हो, और जब भी चीजें लो होंगी तो आप Equity का यूज कर रहे हो। अभी ऊपर से एक बार और रिवाइज करवा दूंगा आपको, ये हाई और लो वाला एकदम से समझ में आ जाएगा।
देन नेक्स्ट आ गया हमारा कॉस्ट। कॉस्ट क्या है कि मैंने क्या बताया था अभी आपको, एक तो कॉस्टिंग का मैंने पहले ही बता दिया है, एक दूसरा ये भी है कि the cost of raising funds from different source are different, यानी कि जब आप रेज कर रहे हो तो आपको अलग-अलग चीजों में फंड रेज करने में अलग-अलग कॉस्टिंग आ सकती है। तो जहां पर आपको सबसे सस्ता मिल जाए, जहां पर आपको सबसे सस्ता फाइनेंस मिल जाए, आप उसको मानोगे। वहां पर डेट या Equity, इनमें से बस ये देखोगे कि भैया दोनों में से चीप कौन सा है, जहां से आपको सस्ता मिल जाएगा आप वो अरेंज करोगे। नाइन्थ, रिस्क। अब देखो अलग-अलग Equity के अलग रिस्क होते हैं, डेट के अलग रिस्क होते हैं, सबके अलग-अलग रिस्क होते हैं। तो ज्यादा अगर हम बोलते हैं तो मोर रिस्क किसके साथ होता है, Borrowed Fund के साथ। हमने पहले भी पढ़ा था कि डेट में ज्यादा रिस्क होता है, ठीक है, Equity में थोड़ा कम होता है, क्योंकि इसमें क्या है कि भैया आपको इंटरेस्ट तो पे करना ही पड़ेगा, किसी भी हालत में इंटरेस्ट आप पे करोगे ही करोगे, और डेट भी ऐसा नहीं है कि पे नहीं करोगे, ये भी कंपलसरी है कि आपको पे करना ही पड़ेगा। ये डिफॉल्ट पेमेंट वाला रिस्क था ना जो हमने ऊपर पढ़ा था। लेकिन Equity के साथ तो ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, कि आपको ऐसा कुछ नहीं है कि आपको रिपे करना ही पड़ेगा after a fix period of time और ऑन एक्सपायरी ऑफ टेन्योर, ऐसा कुछ भी नहीं होता। तो रिस्क किसमें कम होता है, रिस्क Equity में कम होता है, डेट में ज्यादा होता है, ठीक। और पीरियड ऑफ फाइनेंस की अगर हम बात करते हैं, लास्ट हो गया हमारा पीरियड ऑफ फाइनेंस। तो फॉर परमानेंट कैपिटल रिक्वायरमेंट, ताकि आपके पास लगातार कैपिटल बनी रहे, equity shares must be issued as they are not to be paid back and for a long term and medium term requirement. Preference share and for medium term requirement, short term तो बोला ही नहीं है, प्रेफरेंस शेयर और डिबेंचर कैन बी यूज्ड, ठीक है। तो क्या बोला हुआ है कि अगर आपको मीडियम टर्म रिक्वायरमेंट चाहिए और लॉन्ग टर्म रिक्वायरमेंट चाहिए तो भी आप डिबेंचर्स और प्रेफरेंस शेयर का यूज कर सकते हो, बट मोस्टली आपको Equity शेयर तो लगाना ही पड़ेगा कि अगर आप परमानेंट Capital structure चाहते हो तो, ठीक। सिंपल सी भाषा में तो आप ये याद रखो कि आपको मीडियम टर्म के चल, के लिए चाहिए, कभी कभार शॉर्ट टर्म के लिए भी आपको चाहिए ना, शॉर्ट टर्म तो भी आप डिबेंचर्स का यूज कर सकते हो। मीडियम टर्म शॉर्ट टर्म के लिए प्रेफरेंस और डिबेंचर का यूज कर लो, लॉन्ग टर्म के लिए आप Equity का यूज कर लो। मैंने आपको क्या बताया कि कई सारी चीजों में जब हाई चीजें आएंगी तो आप डेट का यूज करोगे, जब लो चीजें आएंगी तो Equity का यूज करोगे। एक बार जस्ट फटाफट बता दे रहा हूं क्यों बोला मैंने ये, आपको ये वाला तो बता ही दिया अर्निंग पर शेयर वाला, एक बार दोबारा से देख लेना। कैश फ्लो अगर हाई होगा यानी स्ट्रांग होगा, हाई होगा तो डेट, लो होगा तो equity. Interest coverage ratio high होगा तो डेट, लो होगा तो equity. Return on investment, return on investment ज्यादा होगी तो डेट, कम होगी तो Equity. फ्लोटेशन कॉस्ट को आपको ध्यान रखना है कि दोनों में से कौन सी ज्यादा होगी उसकी बात करेंगे। कंट्रोल की अगर हम बात करते हैं तो कंट्रोल अगर कंपनी चाहती है, पुराने Shareholders कहते हैं कि भैया ठीक है हम कंट्रोल नहीं करेंगे कंपनी को, तो आप नए Shareholders नए शेयर्स लॉन्च करो। लेकिन अगर वो कहते हैं कि नहीं हम तो डिल्यूट नहीं करेंगे, हम तो खत्म नहीं करेंगे अपनी पावर, तो फिर आप डेट के ऊपर करो। टैक्स रेट की अगर हम बात करें तो अगर टैक्स रेट ज्यादा है तो डेट, कम है तो Equity. चार पांच तो यही हाई और लो वाले याद रख लो, बस यहीं से आपका सवाल बन जाएगा, ठीक है।
और इसके साथ ही मैंने आप लोगों को जो आपका फाइनेंशियल डिसीजन होता है, फाइनेंशियल डिसीजन, वो कंप्लीट करवा दिया है। अब फाइनेंशियल डिसीजन के बाद हमारा जो अगला पार्ट होता है वो होता है इन्वेस्टमेंट डिसीजन का, जो कि मैं स्टार्ट करूंगा पार्ट थ्री के अंदर, ताकि ये वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब दोनों ही करें। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। देखो सब्सक्राइब करते तो बार बार बोल रहा हूँ, आप लोग करते ही नहीं हो। एक ये रेड कलर का बटन होता है, उसको ग्रे कलर का ही तो करना है। सब्सक्राइब करो ताकि आपके पास वीडियोस की नोटिफिकेशन जो है वो पहुंचती रहे। बाकी मैं जल्दी मिलता हूँ आपसे पार्ट थ्री के अंदर, जिसके अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे क्या इन्वेस्टमेंट डिसीजन के बारे में। ठीक है, so be safe, stay safe and thank you for your time.